आपका स्वागत है। आज मैं पतंचली दूद पाउडर से पनीर बनाऊंगी। इस दूद पाउडर से पनीर बहुत है। क्योंकि यह फूल क्रीम दूद पाउडर है इसलिए बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट पनीर बन करके तैयार होता है तो चलिए दूद पाउडर से पनीर बनाना सुरू करते हैं पनीर बनाने के लिए जबसे पहले हम एक बरतर में एक लिटर पानी ले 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 लएए तो नीबु करश लेगे और यह यह पतन्जली दूद पाउडर दूसोग्राम का पैक है इससे मे को घोल करके दूद तियार करueंगी तो चलिए सब शेयार करते हैं तो सबसे पहले हम पैकेट को काट करके दूज निकाल लेते हैं एक फटोरी में यह दिखिए मैंने आप पर यह पूरा दूज निकाल लिया है अब हम से पानी मिल गोल करके दूज तयार कर लेंगे अब दूध बनाने का वीडियो अच्छे से पूरा प्रोसेस हमारे शेनल पर देख सकते हैं अब मैं इसमें दीरे दीरे करकर के दूद पाउडर डालूँगी और घोल करके दूद तियार कर लूँगी इसमें हम ऐसे ही दूद पाउडर डाल डाल के थोड़ा थोड़ा और इसे अच्छे से घोल लेंगे और दूद घोलने में कभी भी हड़ पड़ा है नौ कि दूद थोड़ा धीरे धीरे घुलता है वो भी ठंडे पानी में हम घोल रहे हैं तो आप कोई बड़ा स्पून ले और दूद जो इसमें डालते हैं उसे देजे किनारे ले जाएं और बरतन से चिपका करके चमच के डाल लेते हैं और सबी को अच्छे से हम इसे घोल लेते हैं फरसे हैं यह देखिए हमने दूद पूरा घोल करके तयार कर लिया है और यह एकदम बहुत ही गाड़ा दूद बन करके तयार हो गया है देखिए अब मैं इसे गैस पर रखती हूँ मैंने दूद को गैस पर रख दिया है और अब गैस कौन करेंगे और मैंने फुल फ्लेम रखा है और इसे तब तक गरम करेंगे जब तक कि दूद में उबालना आ जाए और आप इसे लगतार देखते रहें नहीं तो दूद गिर भी सकता है क्योंकि फुल फ्लेम पे हैं यह देखिए हमारे दूद में उबाल आने लगा है अब हम गैस को आफ कर देंगे और इसे थोड़ी दे ठंडा होने देंगे मतलब 20% हम इसे और ठंडा होने देंगे उसके बाद हम इसे यूज करेंगे यह हमारा दूद 20% ठंडा हो चुका है अब हम इसमें नीबू करश मिलाएंगे मैंने या पे दो चमश नीबू करश निकाला और दो चमश मैंने इसमें पानी मिला दिया है और से मिक्स कर दिया है अम थोड़ा थोड़ा करके इसमें नीबू करश मिलाएंगे वो इचे चेला टेरंगी तीरे दीरे यह फटला है अब देख सकते हैं हमारे चेला टेख सकते हैं अब इसे ज्यादा दर तक आसे नहीं रखेंगे अब इसे चान लेते हैं सबसे पहले एक बर्तल लेंगे उसके उपा एक छलनी रख देंगे और एक कॉटन का महीन कपड़ा ले ले लें और इसमें हम अब इसे चान देंगे यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए अज़ अब ग्यादा इसमें हम थोड़ा ठंडा पानी मिला देंगे ताकि छेना हमारा अच्छे से धूल जाए और इसमें जो नीबू का रस मिलाया था हमने इसका हो फ्लैवर भी निकल जाए यह देखिए अब हम इसे ऐसे गार लेंगे थोड़ा पकड़ के चाड़ तरफ से इसका पानी हम अच्छे तरफ से गार देंगे या फिर किसी बरतन के ऊपर रख करके और चकले से हम दबा देंगे ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाए यह देखिए इसे हम ऐसे रह करके और इसे चकले से दबा देंगे ताकि इसका पानी जो हो निकल जाए अगर लें यह देखिए टेड़ा हो गया यह पानी निकल रहा है पानी को हम निकल देखिए अब हम इसे निकाल करके एक बर्दर में रख लेंगे यह देखिए हमारा कितना सॉफ्ट पनेर बन करके तयार हो गया है इसे आप भी ना काटे थोड़ा ठंडा हो जाने पर काटेगा ताकि अच्छे सेप में कटेगा और आप इस पनीर से कुस भी कई पनपसंद की सबजिया बना करके तयार कर सकते हैं घर पे ही ताजा पनीर बना करके या फिर आप इसे ऐसे भी चीनी मिला करके खा सकते हैं वो भी स्वादिश लगता है तो आप इसे जरूर ट्राई करें ये बहुत ही ताजा और फ्रेस और सौफ्ट पनीर है जो कि खाने में भी दम सभी पनीर जैसा ही लगता है पर ये तो फ्रेस और बिना मिलावट वाले दूद का फ्रेस पनीर है तो ये बहुत ही स्वादिश लगेगा आप इसे जरूर रही करें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद